Hello everyone, welcome back to my channel. आज आपके साथ कुछ आइडिया शेयर करूंगी किस तरह से किचन की चीज़ों को आप रीयूज़ करके एक हैंगिंग प्लांटर बना सकते हैं। आजकल हैंगिंग प्लांटर बहुत ट्रेंड में है, कुछ थोड़े बहुत एक्सपेंसिव भी होते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना जो चीज़ें हमारे पास पहले से हैं उसे यूज़ किया जाए, जैसे cold drink bottles, glass bottles, oil containers. तो चलिए आज का ये इंटरेस्टिंग वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले DIY के लिए हमें चाहिए इस तरीके के प्लास्टिक कोल्ड ड्रिंक बॉटल। इसे मैं दो हिस्से में कट कर दूंगी। आप सीज़र या फिर शार्प नाइफ यूज़ कर सकते हैं। इसकी जो एज होती है कट करने के बाद थोड़ी शार्प हो जाती है, तो मैं सैंड पेपर से इसे अच्छे से रब कर दूंगी। उसके बाद यहाँ पे मैं एक्रिलिक कलर्स यूज़ कर रही हूँ और पहले मैं रेड कलर में अच्छे से पेंट कर दूंगी। अच्छे फिनिशिंग के लिए आपको दो कोट करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे मैं कुछ डिज़ाइन बना रही हूँ, ये आप धीरे धीरे फॉलो कर सकते हैं। एंड इस तरह से मैंने दो डिज़ाइंस बनाए हैं, है ना काफ़ी क्यूट। इसे आप हैंगिंग की तरह भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों साइड में रस्सी बांध के। होल मैंने नाइफ से किया है, आप पंचिंग मशीन भी यूज़ कर सकते हैं, बट मुझे इसे इस तरह से सजाने में ज़्यादा अच्छा लगा। मेरे पास ये फ्लैट बोर्ड था जिसे मैं अपने बालकनी में सजाई हूँ और उसके ऊपर मैंने छोटे छोटे पॉट वाले मनी प्लांट्स को ऐड की हूँ।
नेक्स्ट DIY के लिए मैं उसी बॉटल का ऊपर वाला पार्ट को यूज़ करूँगी। सबसे पहले मैं यहाँ पे वाइट कलर से उसे हाफ पेंट कर दूँगी। उसके बाद मैं ग्लू गन यूज़ करूँगी और एक रस्सी को इस तरह से राउंड करना स्टार्ट करूँगी। तो रस्सी यूज़ करने के बाद ये इस तरह से दिखेगा। आप चाहें तो इसे ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा करना चाहती थी, थोड़ा सा कलर चेंज करना चाहती थी, तो मैंने रस्सी के ऊपर येलो कलर को मैंने स्पंज की मदद से डैप किया है। काफ़ी फिनिशिंग वर्क नहीं चाहिए, थोड़ा कलर ऐड करने के लिए मैंने ये स्टेप फॉलो किया है। और इस तरह से हमारा सेकंड DIY भी रेडी है। बहुत ही इजी, आराम से आप बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने आर्टिफिशियल प्लांट को ऐड किया है। इसे मैं घर के अंदर रख रही थी और मेरे पास एक्स्ट्रा कोई प्लांट नहीं था तो मैंने इसे ऐड किया है। ये भी काफ़ी अच्छा लुक देता है। हमारा थर्ड DIY मेरा सबसे फेवरेट है। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ ऑयल कंटेनर। I guess ये सबके घर में होता ही होगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ये जो स्टिकर है उसे निकाल दूँगी। अगर आपकी अच्छे से पील ऑफ नहीं होती है, स्टिकीनेस लगता है, तो नॉर्मल जो लिक्विड डिशवॉशर होता है उससे अच्छे से स्क्रब कर दीजिएगा, ये स्टिकीनेस चला जाएगा। उसके बाद मैं एक शार्प नाइफ यूज़ करके इसकी जो नीचे का हिस्सा है इसे काट दूंगी ताकि इसके अंदर मैं कोई प्लांट ऐड कर पाऊँ। उसके बाद एक्रेलिक कलर्स यूज़ करके मैं यहाँ पे एक फेस बनाऊंगी। आप धीरे धीरे स्टेप फॉलो कर सकते हैं। बस तैयार हो गया हमारा फोर्थ DIY भी। इसे फिक्स करने के लिए आपको दीवार पे एक कील ठोकना पड़ेगा ताकि वो अच्छे से फिक्स हो पाए, या फिर आप वॉल हुक भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने उस कंटेनर में एक होल कर दिया है और उसे उसके अंदर फिक्स कर दूंगी ताकि वो अच्छे से होल्ड होके रहे।
इसमें थोड़ा सा और फैंसी लुक देने के लिए यहाँ पे मैं एक स्कार्फ को ऐड कर रही हूँ। और मैंने इसके इयररिंग्स भी बनाए हैं सेम प्लास्टिक बॉटल को कट करके। अब इसके ऊपर थोड़ा सा बुशी वाला प्लांट मैं ऐड कर रही हूँ। बन गया हमारा फोर्थ DIY। देखिए कितना सुंदर एंड क्यूट लग रहा है। कहा था ना ये मेरा फेवरेट है। मैंने कभी नहीं सोचा था ये इतना सुंदर दिखेगा। I hope आप सबका भी ये DIY favourite होगा। और मेरा जो लास्ट DIY है ये मैं अपने चैनल में ऑलरेडी शेयर की हूँ अपने ऑफिस टूर वीडियो में। वहाँ पे मैंने बताया है किस तरह से मैंने जस्ट रस्सी में बॉटल को हैंग किया है। बस हाइट थोड़ा ऊपर नीचे रखा है ताकि मैं इसमें प्रोपागेट कर पाऊँ। बट समहाउ मेरे को ये DIY काफ़ी simple लग रहा था, तो मैंने सोचा इसी बॉटल में मैं थोड़ा सा पेंटिंग क्यों ना कर दूँ। मैं बस एक बॉटल को पेंट करूँगी और बाकी बॉटल्स का डिज़ाइन कुछ और रहेगा, वो आपको आगे पता चलेगा। तो यहाँ पे मैं एक्रेलिक कलर यूज़ कर रही हूँ, वाइट कलर, और इसे मैं स्पंज से डैप कर रही हूँ। अगर आपके पास स्पंज नहीं है तो आप ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं कुछ डिज़ाइंस बना रही हूँ, ये आप देखते रहिए। बाकी के बॉटल में यहाँ पे मैं ये क्लॉथ यूज़ कर रही हूँ जो मुझे बुके में मिला था। आपके पास ये नहीं है तो आप कोई भी लेस यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा फुटेज में प्रॉब्लम हो गया तो मेरे पास पूरा तो नहीं है, बट समहाउ बहुत ही इजी है, आपको आइडिया मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से इसे सजाया है। हाइट इसकी मैं डिफरेंट रखी हूँ और इसके अंदर मैं पानी ऐड करूँगी और अपने छोटे छोटे प्लांट्स को मैं प्रोपागेट करूँगी।
तो ये था कुछ आइडियाज़ हैंगिंग प्लांट के जो आप अपने घर के सामान से बना सकते हैं। इस तरह से मैं बहुत सारे प्लांटर्स आइडिया अपने चैनल में शेयर की हूँ। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो सारे लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और अगर आपको कोई भी इसमें से DIY पसंद आया तो मुझे प्लीज़ लाइक और कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरे कंटेंट अच्छे लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए इसी के साथ मैं आज का वीडियो एंड करती हूँ। मिलती हूँ आपको मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and do take care.